अब पॉलिगन का दूसरा एक्जमपल वह देखते हैं वह क्या हो सकते हैं हमने ले लिया एक स्क्वार ले लिया मालो इसके स्ैड्स ए- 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 इस तरसे 4 सैड्स है इन पर पर प्रस- क्यू प्रस-क्यू पर प्रस-क्यू High O solar चाहसे उनन को माइनस्स भी लिए सकते हम हम अगली कैस्ट में कर लेंगे हम तो मैने वह दिए इसको ए- इसको बी इसको इसको C और इसको D तो हम C पर ही यह निकाल रहते हैं Fnet और C यह आपको find करना है तो देखो प्रस्क्यू और प्रस्क्यू दोनों पॉजिटिव हैं कहां लगेगा और यह देखो प्रस्क्यू प्रस्क्यू कहां लगेगा और इसको क्या बोलेंगे हैं अपर F C B F C D Fossus on c due to D, Fossus on c due to B और A को लग रहाएं यह यह दोनों प्रस हैं, Outward लग रहा F C A तो ये तो क्या हो जाएगा K Q स्क्वार अपॉन A स्क्वार ये भी क्या हो जाएगा K Q स्क्वार अपॉन A स्क्वार इन दोनों को हम F बोल सकते हैं similar अरे पर यहां पर बात आती FCA की FCA क्या होगा क्या यही होगा ही वालर चुडाइगोनल है क्या यह भी A रहेगा इसको आप निकाल सकते हो आप निकाल कर रिख लेना यह आता है A ROOT 2 तो K Q स्क्वार अपॉन A ROOT 2 का स्क्वार यनि क्या हो जाएगा you K Q स्क्वार अपॉन 2 A स्क्वार है इसको क्या बोज़कते हैं F by 2 तो situation देखो क्या हो गई यह आपर एक charge F एक force F और दूसरा force F और एक तीसरा force F by 2 तीन forces इनका हमें निकालना है net force तो पहले तो इन दोनों का निकाल लो इसको resultant बोल दो FR बोल दो क्या बोलने FR F क्या जाएगा F square F square 2 F square cos 90 F square 2 F square plus 2 यह तो जीद हो जाएगा ना जीद है लिखने की जीद होती नहीं है यानि की F रूट 2 यह आपका resultant force आगया क्या जाए गई एफ रूट 2 और यह दोनों एकी लाइन में है यानि की 0 degree angle है इनकी बीच में तो इनको directly जोड़ सकते हैं वेक्टर सम कैसे करेंगे इनका F net equals to F plus sorry F by 2 plus F root 2 यह आपका polygon का दूसर टाइप का example हो गया ok